तीन क्वेश्चंस अगर कोई इंसान तुमसे रोज़ रोज़ पूछे तो समझ जाओ कि वो इंसान तुमको बहुत ज़्यादा प्यार करता है या एटलीस्ट लाइक तो करता ही करता है। तो हमारे मन में बहुत क्वेश्चन होते हैं कि क्या पता यार ये इंसान मुझे लाइक करता है, मुझे ऐसा लग रहा है, लेकिन मैं कैसे पता करूँ, मैं प्रपोज करूँ या ना करूँ। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है, तो अच्छे से और ध्यान से सुनना और इन तीन क्वेश्चंस को रट लेना और कमेंट सेक्शन में लास्ट में बताना कि कितने क्वेश्चन मैच किए। टू एटलीस्ट करने चाहिए तीन में से, तो आप समझ जाओगे कि वो इंसान आपको लाइक करता है। क्वेश्चन नंबर वन कि तुम्हें कैसा बॉयफ्रेंड चाहिए, तुम्हें कैसी गर्लफ्रेंड चाहिए, क्या तुम रिलेशनशिप में हो, क्या तुम रिलेशनशिप में कभी आए हो, तुम्हारा ब्रेकअप क्यों हुआ, तुम रिलेशनशिप में आना चाहते हो तो तुम कैसे बॉयफ्रेंड को अपना you know बना, बनाना चाहोगे, कैसा बॉयफ्रेंड तुम्हें चाहिए, कैसा पार्टनर तुम्हें चाहिए, उसमें क्या क्या क्वालिटीज़ तुम्हें चाहिए, क्या क्या क्वालिटीज़ उसमें होनी चाहिए, तुम्हें कौन सी चीज़ें अच्छी लगती हैं, कौन सी अच्छी नहीं लगती। यानी कि ओवरऑल रिलेशनशिप पे अगर वो इंसान बार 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 बात करे तो समझ जाओ कि वो आप में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है। देखो कभी कभार चलता है, ऐसा नहीं है कि कभी महीने दो महीने में एक बार पूछ लिया तो तुम बोलो वो लाइक करता है, प्यार करता है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हर दूसरे तीसरे दिन यही क्वेश्चन, कैसा पार्टनर चाहिए, कैसा होना चाहिए, कैसी चीज़ें हैं कैसी नहीं, वो कैसा पार्टनर चाहिए उससे ये पता लगाना चाहता है कि वो सारी चीज़ें उसके अंदर मैच करती हैं या नहीं करती। और ऑब्वियसली वो तुम्हें जानना भी चाहता है कि तुम्हारा थॉट प्रोसेस कैसा है, तुम कैसे इंसान हो, क्योंकि जैसा तुम क्वालिटीज़ ढूंढोगे ऑब्वियसली वैसी क्वालिटीज़ तुम्हारे अंदर भी होंगी। तो अगर वो बार बार ये क्वेश्चन पूछता है कैसा पार्टनर चाहिए, रिलेशनशिप में क्यों आए थे, कब आए थे, एक्स कैसी है, कहाँ है, ब्रेकअप क्यों हो गया, रिलेशनशिप में क्या आना चाहते हो, क्या सिंगल हो, ये सारे क्वेश्चंस अगर कोई पूछे तो समझ जाओ कि वो तुम्हें लाइक करता है। दूसरा क्वेश्चन सिचुएशनल क्वेश्चंस मैं इसको कहता हूँ, ये सिचुएशनल बेस पे बनाए जाते हैं कि अगर ऐसा हो जाए तो तुम क्या करोगे। और ये ज़्यादातर शादी के बाद की बातें होती हैं कि शादी के बाद मान लो वो अगर तुम्हें केयर ना करे तो तुम क्या करोगे, या मान लो अगर तुम्हारी गर्लफ्रेंड ऐसा करे तो तुम क्या करोगे, मान लो अगर तुम्हारी लड़ाई हो जाती है और तुम दोनों की बात नहीं होती है तो तुम क्या करोगे। ऐसा वो इंसान बार बार इसलिए पूछ रहा है क्योंकि वो ये कंफर्म करना चाहता है कि क्या तुम एक सही पार्टनर साबित हो सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जो दिल के चोट खाए हुए होते हैं ना, मान लो कि उसके एक्स ने कभी उसको धोखा दिया होगा, मान लो उनकी कभी लड़ाई हुई होगी तो उसके एक्स के अंदर बहुत ज़्यादा एटीट्यूड होगा, ईगो होगा, तो वो कभी मनाया नहीं होगा। तो आपसे पता है क्या पूछेगी या क्या पूछेगा कि यार मान लो कि तुम्हारी लड़ाई हो जाए तुम्हारे पार्टनर के साथ तो क्या तुम मनाओगे, क्या तुम भी गुस्सा हो जाओगे, मान लो तुम्हारी गलती नहीं है तो तुम ऐसा करोगे, मान लो suppose if this happens then what would you do, अगर ऐसा होता है तो वैसा। ये सिचुएशनल क्वेश्चन जितने आएंगे प्यार मोहब्बत से लेकर लड़ाई झगड़े से प्यार मोहब्बत से लेकर, तो भाई समझ जाओ कि वो इंसान सच में आपको लाइक करता है। जितने भी सिचुएशनल क्वेश्चंस आएंगे जिससे वो ये पता लगाना चाहता है कि तुम एज ए इंसान, as an as a human being कैसे हो, तो भाई समझ जाओ कि आप बिल्कुल सही राह पे चल रहे हो। थर्ड क्वेश्चन कि अब मुझे क्या करना चाहिए, क्या मैं ये कर लूँ, क्या मुझे ये करना चाहिए, क्या मैं करूँ या ना करूँ। इसको हम कहते हैं एडवाइस मांगना। अगर वो लड़की या वो लड़का तुमसे एडवाइस मांगता है कि ये डीपी अपलोड कर दूँ, अच्छी लग रही है, अच्छी तो लग रही हो ना, अच्छा तो लग रहा हो ना, कर दूँ ना अपलोड, इन सब में से सबसे बेस्ट कौन सी पिक लग रही है तेरे को, एक बात बता, ये मैंने किया हुआ है, क्या ये अच्छा लग रहा है। अगर वो बार बार तुम्हें पूछ रहा है या पूछ रही है कि ये चीज़ उसकी अच्छी लग रही है नहीं लग रही है, आज उसने नया हेयर स्टाइल, आज हेयर स्टाइल कैसा लग रहा है, एक नई टी शर्ट लेकर आई हूँ, नई टी शर्ट कैसी लग रही है, क्या मैं टी शर्ट बाय कर लूँ अमेजोन से या मिंत्रा से, क्या मैं ये कर लूँ वो कर लूँ। अगर वो बार बार तुमसे एडवाइस मांगता है वो इंसान, तो समझ जाओ कि वो सच में तुमको लाइक करता है। एडवाइस मांगने से कोई बड़ी बात हो गई? जी हाँ, एडवाइस मांगने से क्या होता है कि वो तुम्हें एक प्रेफरेंस दे रहा है, एक प्रायोरिटी दे रहा है, वो तुम्हें एक, एक मतलब अपने जैसा समझता है कि तुम्हारी जो चॉइसेस हैं वो उसको मायने रखती हैं, वो उसको मैटर करती हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल तुम्हें ही तो दिखाना है ना। नई टी शर्ट क्यों ले रहा है, तुम्हें ही दिखाएगा, बंठन के आएगा, बंठन के आएगी, तुम्हें दिखाएगी या तुम्हें दिखाएगा कि देखो आज मेरे नए लुक्स कैसी लग रही हूँ, कैसा लग रहा हूँ। तो अगर ये सारे क्वेश्चंस आते हैं और एडवाइस वाले या कोई you know कि ऐसा है कि नहीं, ऐसा है कि नहीं, क्वेश्चंस बार बार पूछते हैं, तो समझ जाओ कि भाई तुम्हारी बात बनने वाली है। आप कमेंट सेक्शन में बताओ कि कितनी चीज़ें मैच करती हैं। अगर दो एटलीस्ट मैच करती हैं, तीन तो मैच नहीं करती, ठीक है, नहीं करेंगी। अगर दो भी करती हैं तो बहुत बड़ी बात है, और नहीं करती तो कोई दिक्कत नहीं है। कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर, और वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। टिल then धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।